बेल्डिंग पोजिशन बेल्डिंग पोजिशन और उसकी टेस्ट पोजिशन जैसे फ्लेट वेल्डिंग को 1G बेल्डिंग बुला जाता है ओरिजेंटल को 2G बुला जाता है वर्टिकल अपवर्ड वेल्डिंग को 3G बुला जाता है वर्टिकल डाउनवर्ड को 3G बुला ज जाता है पाइप67 उरिजेंटल जो होते हैं उसको 5G bound को बогलते हैं.. 45 और करेंगे तब उसको की बैल्डि बोल जाता है 5 फीक्सिट 45 च्वेल्डि पर ही डाउन वाइड करेंगे तब उसको 6-0 बैल्डि बलग लगुस्ट्र ऑजो कि यह वेल्डिंग पो इसन ने और उसके टेस्ट यह आप नॉट सकते हैं और इन्हें यादर रख सकते हैं यह बेल्डिंग के लिए बहुत उपी होगी है बेलिंग टेस्ट के लिए और ISO and EN जो नाम होते हैं नहीं कि इंडिकेट करते हैं हम वो बोलते हैं 1G के लिए हम PA से इंडिकेट करते हैं 2G के लिए PC से 3G के लिए PF से और जो 3G है हमारा डाउनवार्ड वर्टिकल डाउनवार्ड 3G को PG से ही इंडिकेट करते हैं 4G को PE से करते हैं 5G को PE से करते हैं 6G को HLO 45 से ही करते हैं और 6G डाउनवार्ड जो होता है यानिकि पाइफिक्षिड में ही वो उसके लिए हम 6G को JL को 45 से ही इंडिकेट करते हैं यह हैं बैल्डिंग के पोजिशन फोर गिरॉफ बैल्डिंग ASME के पोजिशन जो की एक्जाम में भी पुछे जाते हैं और इनकी जानकारी हमें एक कुछाल बैल्डर बनने के लिए होनी ही चाहिए यह आप नौट भी कर सकते हैं यह टेस्ट में भी पूछे जाते हैं जो एक बैल्डर को यह जानकारी अवस्या होनी चाहिए